उत्तराखंड के चमोली का एक युवक जिसका नाम संदीप था, उसने आत्महत्या कर ली और जो सुसाइड नोट उसमें उसने लिखा है, उस सुसाइड नोट में उसका कहना है कि अगले जन्म में अगर वो फिर से भारत में पैदा होता है तो वो दरोगा बनेगा या वो कोई भी सरकारी नौकरी लेकर रहेगा। वहीं अगर उत्तराखंड के विधानसभा के अध्यक्ष की बात करें, जिनका नाम प्रेमचंद्र अग्रवाल है, तो उनके जो लड़के होते हैं उन्हें नौकरी मिल जाता है बिना किसी एग्जाम के, बिना किसी प्रशिक्षण के। और जब उनसे पूछा जाता है कि आखिरकार आपके पुत्र को नौकरी कैसे मिला, तो उनका कहना था कि बेटे ने इंजीनियरिंग कर लिया था, एक सीट खाली था तो उसे नौकरी लगा दिया गया। मतलब भारत में अगर आपको सरकारी नौकरी लेना है तो आपको किसी नेता, मंत्री या किसी विधानसभा के जो स्पीकर हैं या अध्यक्ष हैं उनका पुत्र या पुत्री होना अनिवार्य है। अब चलते हैं साल 2019 के मार्च के महीने में चुनाव का माहौल था, पूरे देश में चुनावी माहौल बन चुका था, नरेंद्र मोदी प्रचार पर प्रचार कर रहे थे। उसी समय रेलवे की वैकेंसी आती है ग्रुप डी और ग्रुप सी की, जिसमें कुल 1,35,000 के आसपास वैकेंसी आती है। 3 करोड़ के आसपास जो छात्र होते हैं वो फॉर्म भरते हैं पूरे देश में, और उसी साल चुनाव होता है, नरेंद्र मोदी चुनाव जीत जाते हैं। 55 करोड़ वोटर्स थे जिन्होंने वोट डाला था, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का डेटा है। 55 करोड़ लोगों को वोट डलवाने के लिए इलेक्शन कमीशन के पास सारा इंतजाम होता है, सुरक्षा से लेकर कहीं कोई वायलेंस नहीं होता है, खाने पीने से लेकर हर तरह का इंतजाम, ट्रेन से लेकर सारी जुगाड़ हो जाती है। लगभग 1.5 साल बीत चुका है और अब रेलवे का कहना है कि वो असक्षम है, यानी कि उसके कैपेबिलिटी में नहीं है 3 करोड़ छात्रों का परीक्षा लेना। एक और आंकड़ा है कि 3 करोड़ छात्र जिन्होंने फॉर्म भरा था उन्हें लगभग 500 रुपए जमा कराना पड़ा था। वो रकम कितना बड़ा होगा ये आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। अभी तक उसका परीक्षा नहीं हुआ है क्योंकि रेलवे विभाग असक्षम है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन जो है वो असक्षम हो जाता है और इलेक्शन कमीशन जो है वो कैपेबल हो जाता है 55 करोड़ लोगों का वोट डलवाने का। उससे भी पीछे अगर हम चले तो 2018 में एसएससी सीजीएल का एक वैकेंसी आया था, उसका टीयर 1 और टीयर 2 का परीक्षा हो गया था, 2.25 साल बीत चुका है, उसका भी परिणाम अभी तक लंबित है। पिछले साल दरोगा की जो परीक्षा हुई थी 21 दिसंबर 2019 को, उसको लेकर कितना प्रोटेस्ट हुआ, पेपर लीक हुआ और ये तमाम मामले जो देश में चलते रहते हैं, छात्रों को किस तरीके से अपमान किया जाता है, ये भारत में ही संभव है, दुनिया के किसी भी देश में ऐसा देखने को नहीं मिलता है। पर फिलहाल रेलवे और साथ ही साथ नीट और जेई को लेकर एक बड़ा बवाल मचा हुआ है इस मुल्क में। अपने समय पर परीक्षा हो रही है, हमारे साथ आदेश पुरी हैं जो लगातार एजुकेशन का बीट कवर करते हैं। दरोगा का भी मामला इन्होंने बड़ी जोर से उठाया था। तो आदेश ही बताइए, आखिरकार 55 करोड़ लोग को वोट दिलवाने के लिए व्यवस्था सरकार के पास है और 3 करोड़ छात्रों को परीक्षा दिलवाने में इनकैपेबल है रेलवे डिपार्टमेंट।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये तो बहुत बड़ी खामी है केंद्र सरकार की कि सवा साल हो गया लेकिन परीक्षा अभी तक डेढ़ साल हो गया, परीक्षा अभी तक नहीं लिया गया है। बहुत सारे छात्र ग्रुप डी जो है उसमें एक लाख तीन हज़ार जो है वैकेंसी है और एक करोड़ पच पंद्रह लाख जो बच्चे अप्लाई किए हैं।
जी।
फिर से आपको जो एन टी पी सी है उसमें पैंतीस हज़ार के आसपास सीट है और उसमें एक करोड़ छब्बीस लाख जो छात्र हैं वो अप्लाई किए हुए हैं। तो इतने जो बड़ी संख्या में छात्र हैं और डेढ़ साल हो गया कोई नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है।
जी।
इवन कि छात्र जो हैं ट्विटर पर और सड़कों पे आ गए हैं और उसमें एक खबर चल रही है कि निजीकरण किया जाएगा रेलवे का, जो कि अभी गुस्से में और ज़्यादा वो आग में घी डालने के बराबर काम कर रहा है।
जी। जी।
तो सरकार जो है, इसका कारण है कि कोविड चला, उससे पहले जो रेलवे में है वो आ, क्या कहा जाए, पूरा तरह से एक आधुनिकीकरण किया जा रहा है, पूरा उसका स्ट्रक्चर चेंज किया जा रहा है।
तो वो सब जी जी, वो सब बात सही है।
तो
चुनाव के एक महीना पहले आखिरकार कैसे दे दिए वैकेंसी एक लाख पैंतीस हजार?
देखिए, ये भारत में तो नियम है कि चुनाव से पहले वैकेंसी और लुभाने का प्रयास किया जाता है। अभी बिहार में ही दरोगा का, सिपाही का सारे वैकेंसी अभी निकल रही है। अभी टीचर का चल रहा है बहुत लंबे चौड़े स्तर पर नियोजन। तो ये कोई नया चीज़ नहीं है, चुनाव से पहले दिया जाता है, लेकिन चुनाव के बाद तुरंत एग्जाम भी करा लिया जाता है, जो कि ऐसा नहीं हो रहा है। जिसके लिए रेलवे कह रहा है कि लगभग साठ परसेंट जो उनका राजस्व है वो घाटे में चल रहा है, वो आ, उनको घाटा हुआ है, जिस कारण से वो सक्षम नहीं है कि एग्ज़ाम करा लेने के बाद उतने बड़े मात्रा में जो कर्मचारी होंगे उनको वेतन भत्ता देने के लिए। तो ऐस कोविड नाइन्टीन भी इसमें बहुत बड़ा एक रोल अदा किया रेलवे को पैरालाइज करने में, और अभी रेलवे ही बंद है पिछले छः महीने से।
तो ये कोविड नाइन्टीन के चलते हैं मतलब। जी। जी।
तो इसलिए जो रेलवे मंत्रालय है एक और नई मुसीबत इसको मान रही है, मुसीबत नहीं लेना चाहती है, इसलिए वो एग्ज़ाम को लटकाए हुए है।
जी।
लेकिन इन सब के बाहर रेलवे का एक बहुत बड़ा फ़र्ज़ है रोज़गार देना, और आपने फॉर्म मांगा तो बच्चों ने अप्लाई किया और लगभग डेढ़ साल से वो तैयारी कर रहे हैं करंट अफेयर्स पर, वो करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं जो कि अब इतिहास बन गया।
जी। जी। जी।
डेढ़ साल पहले से वो तैयारी कर रहे हैं, तो रोज़ वो मैगजीन खरीद रहे हैं, कोचिंग क्लासेस ये सब कर रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं। तो सरकार इस जो ये जो स्टैंड है इस पर बहुत गैर जिम्मेदाराना उनका ये है रवैया है। और
पंद्रह सौ करोड़ उन्होंने फॉर्म भरने के नाम पर छात्रों से जमा करवा लिया, जो भी आयोग हो, उस पंद्रह सौ करोड़ का हिसाब कौन देगा?
देखिए, बात पैसे का नहीं है, बात समय का है।
जी।
अगर पंद्रह सौ रुपये तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपके जो दस साल मेनली बीस से तीस साल तक आपको तैयारी करने का समय मिलता है, उसमें से ढाई तीन साल चला जाता है तो वो काफ़ी बहुमूल्य होता है। और शुरुआत में जो तैयारी जब स्टूडेंट करते हैं तो जोश जज्बा ज़्यादा होता है और परीक्षा नहीं होता है तो हतोत्साह होते हैं। तो पैसे से हज़ार गुना ज़्यादा जो मूल्यवान उनका समय, जोश और जुनून जो है वो ठंडा पड़ रहा है, उसके लिए वो बहुत आघात कर रहा है, जो कि सरकार को इसके लिए सोचना होगा, नहीं तो इसके बहुत गंभीर परिणाम होंगे।
चलिए, नौ लाख के आसपास बच्चे नीट और जेई का एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए इंतजाम कैसे हो गया? इतनी तत्परता से सरकार ऑर्डर दे दिया, सरकार के द्वारा परीक्षाएं करवाई जा रही हैं, तो ये संभव है तो वो संभव क्यों नहीं?
देखिए, बात एग्जाम लेना संभव नहीं है, एग्जाम लेने के लिए तो लिया ही जा सकता है, लेकिन रेलवे कह रहा है कि हम तो अभी इतना जो बड़ी संख्या में वैकेंसी है अब वो स्थिति में नहीं है कि इनको हम लोग नौकरी दे सकें, इनको सैलरी दे सकें, ट्रेनिंग दे सकें, इनको जो टी ए डी ए हाउसिंग जो फैसिलिटी होता है वो सब दे सकें। उसके कारण एग्ज़ाम नहीं लिया जा रहा है। अगर केवल एग्ज़ाम लेना अगर प्रॉब्लम रहता तो वो रेलवे उसका व्यवस्था कर सकता था, क्योंकि नीट और जेई के एग्ज़ाम हो रहे हैं, बिहार में भी एग्ज़ाम एस टी ई टी फिर से दरोगा के मेंस का ग्यारह अक्टूबर से डेट आ गया है, तो ये किया जा सकता है।
जी।
लेकिन इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम अभी हो गया है, जिसको नौकरी देना है वही कमज़ोर हो गया है, वही एक तरह से समझे तो दिवालिया होने की स्थिति पे आ गया है।
जी।
इस कारण से परीक्षा लेने में देरी की जा रही है।
अच्छा, निजीकरण की जो बात की जा रही है कि रेलवे को अब प्राइवेटाइज कर देंगे, तो उससे क्या असर पड़ेगा? तब वैकेंसी किस तरह से आएगी और क्या तब सरकार का तो कंट्रोल रहेगा नहीं, रेवेन्यू जो जनरेट होगा तब आएगा, तब हो सकता है नौकरी।
देखिए, जब प्राइवेटाइजेशन होगा तो जो रेलवे में है क्या कि रेलवे बहुत अच्छा नौकरी माना जाता है।
जी।
इसमें है कि सुविधाएं बहुत मिलती हैं, मेडिकल सुविधा है, हाउसिंग है, फिर से यात्रा के लिए इस तरह की सैलरी भी अच्छी रहती है और एक तरह से कहें तो आराम की भी नौकरी है ये।
जी।
लेकिन जब जानते हैं कि जब प्राइवेटाइजेशन इसका किया जाएगा तो कंपटीशन बढ़ेगा, इसमें प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी। उसके लिए जो है आ, जो कंपनियां हैं जो इसको चलाएंगी वो चाहेंगे कि कम से कम खर्च हो और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हो। तो उसमें कहीं ना कहीं जो जो नौकरी करने वाले जो उनके कर्मचारी होंगे उनके हित मारे जाएंगे। ये हो सकता है कि कम सैलरी दिया जाए, ज़्यादा काम लिया जाए ये, लेकिन ये कुछ संभावनाएं भी हैं उसमें है कि आप जो है बहुत अच्छा प्रदर्शन करके ऊपर तक जा सकते हैं। रेलवे में क्या है कि एक तो आपका डेजिग्नेशन बना हुआ है, उसी में आपका बस सैलरी बढ़ेगा, कद नहीं बढ़ेगा। चाहे उसका बहुत लिमिट होता है कि एक पता होता है कि हाँ आप इस चीज़ पे भर्ती होते हैं और यहीं पर रिटायरमेंट कर जाना। तो देखिए, हर एक जो चीज़ होता है नया उसमें बहुत सारी संभावनाएं होती हैं। जब कुछ नया चीज़ अपनाया जाता है तो पहले वो लगता है कि गलत है, लेकिन हो सकता है कि बाद में वो पॉजिटिव रहे। जैसे कि हम टेलीफोन के ही सेक्टर में देखें कि जब बी एस एन एल था तो ऐसा नहीं था कि बी एस एन एल बहुत अच्छा काम कर रहा था। बी एस एन एल था कि हमेशा फ़ोन डेड रहता था, नेटवर्क नहीं आता था, कॉल बीच में कट जाता था। तो उसके कारण प्राइवेट ये जितना भी टेलीकॉम कंपनी है वो आगे बढ़ा, वो फैसिलिटी दिया और आज इतना सस्ता है जितना सस्ता दुनिया में कहीं नहीं है।
तो सुधार तो इसमें दिखा। जी।
तो ये भी हो सकता है रेलवे में।
जी। चलिए, एक एक और सवाल है कि पिछले साल जो दरोगा का बहाली आया था उसका अभी तक मेंस नहीं हुआ है, डेट अक्टूबर का दे दिया गया है, बढ़ भी सकता है, दो बार बढ़ा है डेट। चुनाव को देखते हुए फिर 2000 वैकेंसी लाया गया लाया गया तो आखिरकार जब इसका मेंस क्लियर नहीं है तो फिर ये नया वैकेंसी और भी चुनाव के समय क्या इस बार नीतीश कुमार, राजनीतिक बात कर लेते हैं, नीतीश कुमार इसका फायदा ले जाएंगे?
हम्म हम्म।
क्योंकि पिछली बार जो प्रोटेस्ट हुआ था वो बहुत बड़े स्तर पर हुआ था।
देखिए, चुनाव के समय तो वैकेंसी आती ही है, ये तो मैं पहले भी कहा हूँ और हमेशा आता भी है।
और रहा फ़ायदे की बात, तो फ़ायदा तो इस समय बताएगा, लेकिन जो अभी मैं देख रहा हूँ छात्रों का गुस्सा नीतीश कुमार और नरेंद्र मोदी दोनों को लेके बहुत ज़्यादा है। क्योंकि नीतीश कुमार यही दरोगा परीक्षा है जिसका पीटी का एग्ज़ाम होने के बाद पटना की सड़कों पर चार बार हज़ारों जो छात्र हैं वो धरना प्रदर्शन किए, लाठियाँ चली, गिरफ्तारी हुई, लेकिन सरकार जो है टस से मस नहीं हुई। उसके लिए छात्रों ने है प्रूफ भी दिया जाके आयोग में, और फिर से नया वैकेंसी निकाला जाए। और Bihar में जो भर्ती प्रक्रिया है उसका कोई शेड्यूल नहीं है। अब एक एक एग्ज़ाम जो है तीन साल चार साल लग जाता है, उसमें पूरा होने के बाद भी मामला कोर्ट में जाता है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाता है। तो ये तो एक आ, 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 क्या कहें, पॉलिटिकल ये जुम ये है स्टंट है, ये इसको दिया जा रहा है एग्ज़ाम के लिए कि उस एक आप जब जो चुनाव के मैदान में जाएंगे तो आपको बस बताने के लिए, गिनाने के लिए रहेगा कि हाँ ये एग्ज़ाम चल रहा है, इतना इतना हम लोग वैकेंसी लेने वाले हैं।
स्टंट
लेकिन ये जो है बस तत्कालिक उपाय है, कुर्सी पाने के उपाय हैं, न कि Bihar के कल्याण के लिए हैं। दो हज़ार दरोगा की बहाली करने से Bihar की Bihar में बेरोजगारी की समस्या खत्म नहीं होगी। या चार सौ इतने साढ़े बारह करोड़ की जनसंख्या है राज्य में और चार सौ चौरासी सिपाही की भर्ती करेंगे तो इससे नहीं खत्म होने वाला है। इसके लिए बहुत बड़ा एक संसाधन जुटाना होगा, नए नए फील्ड खोजने होंगे, अवसर तलाशने होंगे, स्टार्टअप करना होगा अपना, फिर से जो भी आपके जो पुराने उद्योग थे जो बंद हो गए हैं उसको नए सिरे से खोलना होगा। फिर बहुत सारे क्षेत्र में है मानव संसाधन आपके पास बहुत ज़्यादा, उसका उपयोग किया जा सकता है Bihar में, लेकिन अभी दूर दूर तक वैसा करने वाला कोई विजनरी हमको नेता नहीं दिखाई देता है। तो ये भी चुनाव जो होगा वो ऐसे ही चलेगा, वैकेंसियाँ आएंगी, केस होगा, विवाद होगा, आरोप लगेगा, लेकिन चलते रहेगा ऐसे ही।
चलते रहेगा। कभी नेता जी से ये पूछना चाहिए कि चुनाव होता है और उसके एक महीने के अंदर में उसका रिजल्ट दे दिया जाता है। भारत में जितने भी चुनाव हुए हैं रिजल्ट जो होता है उसमें विलंब नहीं होता है। विधायक बन जाते हैं, उसके बाद मंत्रालय भी उन्हें मिल जाता है और फिर वो भूल जाते हैं कि छात्र भी हैं और छात्रों की समस्या भी है। आखिरकार भारत में जितनी परीक्षाएं हो रही हैं उसमें इतना विलंब क्यों हो रहा है? एक और सवाल है आदेश जी कि अभी एक नया पॉलिसी आया है, बहुत चर्चा भी चल रहा है कि एक ही एग्जाम होगा, common exam।
National recruitment national recruitment agency का गठन किया गया है, जिसमें है कि साल में दो बार परीक्षा होगा उसके लिए, उसमें आपको अंक डिसाइड होगा और उसी अंक को लेकर आप ये मेनली सेंट्रल गवर्नमेंट के तीन सेवा में जो बैंक है, रेलवे है, फिर एसएससी, ये तीन के लिए एक एग्जाम होगा।
जी।
उसमें जो आपका स्कोर मिलेगा वो स्कोर लेके आप अप्लाई करेंगे उसमें, और इन केस आपका स्कोर अच्छा नहीं है तो फिर दोबारा आप एग्जाम दे के आप स्कोर को बढ़ा भी सकते हैं। सरकार का ये तर्क है कि एक साल में वो लगभग बीस एग्जाम उनको देना पड़ता है इन्हीं तीनों क्षेत्र के लिए।
और इससे होगा कि आपको एक एग्ज़ाम देना होगा, एक फ़ी होगा और उसका वैलिडिटी होगा आपका, वो जो तीन साल के लिए वैलिड होगा आपका सर्टिफिकेट कि तीन साल में जब भी नौकरियां आएंगी तो वो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा पहल है, नया पहल है, क्योंकि एक ही छात्र जो हैं वो हर एक एग्ज़ाम में लगभग बैठते हैं, बहुत बड़ा संख्या जो होता है एक ही एग्ज़ाम में वो शामिल होते हैं। तो ये नया कॉन्सेप्ट है, नया चीज़ है और इससे मुझे लगता है कि छात्रों को काफ़ी फ़ायदा होगा। लेकिन इसके साथ ही साथ मैं फिर कहना चाहूँगा कि देश में हर एक साल एक बहुत बड़ी संख्या है छात्रों की जो कि आती जा रही है, नौकरी उस अनुपात में नहीं बढ़ रहे हैं, तो हमें नए नए अवसर तलाशने होंगे। सरकार को आ, वैसे प्लेटफॉर्म बनाने होंगे जहां पर इतनी बड़ी आबादी जो कि यंग जनरेशन है, जो कि नया नया अठारह साल बीस साल पार करके कॉलेज यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, तो उनको खपाया जा सके, उनको रोज़गार दिया जा सके, ताकि वो देश के विकास में आगे आए, ना कि देश की विनाश में। अगर बेरोज़गार रहेंगे तो देश का विनाश होगा।
जी, तो वन नेशन वन इलेक्शन की तर्ज पे ही वन नेशन और वन एग्जाम का कॉन्सेप्ट लेकर ये सरकार आई है। अब सबसे बड़ा जो सवाल है कि ये जब लागू होगा तब लागू होगा, पर फिलहाल जो मुद्दा चल रहा है नीट जेई का लेकर, रेलवे के एग्जाम को लेकर और एसएससी को लेकर, ये कब थमता है और कैसे थमता है, नरेंद्र मोदी की जो सरकार है और जो बिहार सरकार है इस पर क्या इनिशिएटिव लेती है, क्या इस पर फैसला लिया जाता है, ये HS BIHAR आप तक पहुंचाते रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अगर आप Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो करिएगा।